नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि post office FD scheme में एक दशमलव दो पाँच लाख की FD करवाने पर एक, दो, तीन और पाँच साल में इतना मिलेगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। यदि आप अपने धन को ऐसी जगह निवेश करना चाहते हैं जहां कम निवेश से उच्च रिटर्न मिले, तो post office time deposit scheme आपके लिए एक उत्कृष्ट विकल्प हो सकती है। यह स्कीम न केवल मध्यम वर्ग के नागरिकों के लिए बल्कि सभी के लिए लाभदायक है। इस स्कीम में आपको निवेश की गारंटी के साथ-साथ अन्य कई सुविधाएं भी मिलती हैं, जो इसे और भी आकर्षक बनाती हैं। इसमें आपको प्रतिवर्ष निवेश करना होता है, अर्थात इस स्कीम में प्रति वर्ष पैसे जमा करने की आवश्यकता होती है। मैच्योरिटी अवधि के विकल्पों में एक साल, दो साल, तीन साल और पाँच साल शामिल हैं, जिसमें आप अपनी सुविधानुसार निवेश का चयन कर सकते हैं। इतने साल पर मिलेगा इतना ब्याज। इस स्कीम में आपको पाँच साल तक पैसे जमा करने की सुविधा प्रदान की गई है और आपके निवेश की अवधि के अनुसार ब्याज दरें निर्धारित की जाती हैं। उदाहरण स्वरूप, अगर आप इस योजना में एक साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको छह दशमलव नौ परसेंट की ब्याज दर मिलेगी। दो साल के लिए निवेश करने पर ब्याज दर सात परसेंट होती है। यदि आप तीन साल के लिए निवेश करते हैं तो आपको सात दशमलव एक परसेंट की ब्याज दर प्राप्त होगी और अगर आप पाँच साल तक के लिए धन जमा करते हैं तो आपको सात दशमलव पाँच परसेंट की ब्याज दर मिलेगी। एक से पाँच साल में मिलता है इतना रिटर्न। यदि आप post office time deposit scheme में एक वर्ष के लिए एक लाख पच्चीस हजार रुपये निवेश करते हैं तो छह दशमलव नौ परसेंट की ब्याज दर से आपको कुल आठ हजार आठ सौ इक्यावन रुपये का ब्याज मिलेगा और मैच्योरिटी पर कुल राशि एक लाख तैंतीस हजार आठ सौ इक्यावन रुपये होगी। यदि आप दो वर्ष के लिए यही राशि निवेश करते हैं तो सात परसेंट की ब्याज दर से आपको अठारह हजार छह सौ दस रुपये ब्याज मिलेगा और मैच्योरिटी पर कुल राशि एक लाख तैंतालीस हजार छह सौ दस रुपये होगी। तीन वर्षों के लिए एक लाख पच्चीस हजार रुपये निवेश करने पर सात दशमलव एक परसेंट की ब्याज दर से छब्बीस हजार छह सौ पच्चीस रुपये ब्याज मिलेगा और मैच्योरिटी पर आपको कुल एक लाख इक्यावन हजार छह सौ पच्चीस रुपये मिलेंगे। यदि आप पाँच वर्षों के लिए निवेश करते हैं तो सात दशमलव पाँच परसेंट की ब्याज दर से छियालीस हजार आठ सौ पचहत्तर रुपये ब्याज मिलेगा और मैच्योरिटी के समय कुल रकम एक लाख इकहत्तर हजार आठ सौ पचहत्तर रुपये होगी।
यह थी आज की कंप्लीट वीडियो। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो आप इसको लाइक शेयर ज़रूर करें और SK Education चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि जब भी कोई इस तरह का नया वीडियो अपलोड किया जाए तो आपको तुरंत सूचना प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।